हेलो गाइस, आप लोग का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो आप सभी लोगों को पता होगा कि supreme court में b.ed vs bstc जो है केस चल रहा है और ये जो केस है सभी राज्यों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट केस है और कल उम्मीद है कि कल इस पर जो है अंतिम फैसला
चलेगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप सभी लोगों को बता दें कि अगर आप लोग आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी टू की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी लोगों को oliveboard की तरफ से एक हज़ार से ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चंस की ई बुक दी जा रही है और वो भी बिल्कुल फ्री में दी जा रही है। आपको कुछ भी पे नहीं करना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। एक हज़ार से ज़्यादा जो है जीके के क्वेश्चंस हैं बिल्कुल फ्री। साथ ही साथ अगर आपको आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी टू का फ्री मॉक टेस्ट देना है तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। फ्री मॉक टेस्ट देने से फायदा ये होगा कि आपके कौन से पार्ट मजबूत है, कौन सा वीक है, उस पर फोकस कर लिया जाए। तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है।
आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक को क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा जिसमें आप अपनी email ID, mobile number, password डालकर स्टार्ट मॉक टेस्ट पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप स्टार्ट मॉक टेस्ट पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको नीचे आ जाना और यहां पर अटेम्प्ट नाउ पर क्लिक करके आप अपना टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। लिंक जो b.ed वाले, bstc वाले और डीएलएड वाले सभी लोगों को उम्मीद है कि कल जो है इस पर अंतिम फैसला आ जाएगा और सभी जो पक्ष के लोग हैं, चाहे वो bstc के पक्ष के लोग हैं, चाहे वो b.ed के पक्ष के लोग हैं, वो सभी लोग बिल्कुल पूरी तरीके से तैयार हो, हो चुके हैं। तो कल जो है b.ed vs bstc की लड़ाई में कल इंपॉर्टेंट फैसला आने की उम्मीद है। जैसा कि आपको पता होगा कि राजस्थान हाईकोर्ट ने b.ed वालों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर कर दिया गया था और प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बाहर होने के बाद जो b.ed वाले साथी थे वो सभी लोग supreme court का में याचिका डाल कर दिए। अब यहां पर क्या है मैं आपको बता दूं कि कल इस पर एक इंपॉर्टेंट सुनवाई होने वाली है अट्ठाईस अप्रैल को। Honourable mister justice Vineet Saran और ऑनरेबल मिस्टर जस्टिस जेके माहेश्वरी के जो है बेंच पर यहां पर सुनवाई होगी और कल उम्मीद है कि यहां पर फैसला भी किसी ना किसी के पक्ष में जरूर आ जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि b.ed के तरफ से जो है आपका एचआरडी मिनिस्ट्री और साथ ही साथ एनसीटी, ये दोनों लोग जो है b.ed का पक्ष रख रहे हैं और b.ed के साथ ये दे रहे हैं। वहीं पर डीएलएड वाले जो हैं, देखो मेन केस जो यहाँ पर supreme court में हुआ है वहां पर तो सिर्फ b.ed वाले अपने बचाव के लिए हैं, ठीक है, क्योंकि इनको ऑलरेडी जो है राजस्थान से बाहर कर दिया गया है, तो ये अपने बचाव के लिए जो है अपना याचिका वहां पर डाले हैं। और इनकी याचिका में प्लस पॉइंट यही है कि एनसीटी और एचआरडी ये दोनों जो है b.ed वालों के साथ में है और कल का दिन जो है सभी राज्यों के b.ed वाले छात्रों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि राजस्थान हाई कोर्ट का जो ऑर्डर आया था b.ed को प्राथमिक से बाहर करने का, उसका असर हर एक राज्य में देखने को मिल रहा है। अगर मैं यूपी की बात करूं तो यूपी में भी आप देख रहे हैं कि राजस्थान हाई कोर्ट के तर्ज पर ही यूपी में भी याचिका जो है पड़ चुकी है और यहां पर भी जो है सुनवाई तो एक ही सुनवाई हुई थी और उसमें क्या किया गया था कि यूपी टेट का जो रिजल्ट था वो जारी किया गया, लेकिन आप देख सकते होंगे कि यूपी टेट के रिजल्ट के नीचे लिखकर आ चुका है कि जो b.ed वाले छात्र हैं जिन्होंने प्राइमरी के लिए अप्लाई किया है उनका जो रिजल्ट है
वो माननीय हाई कोर्ट के अधीन होगा। ऐसे में अगर supreme court फैसला जो है बीएड वाले पक्ष के में सुना देती है तो कहीं ना कहीं सभी राज्य में जो भी b.Ed versus bstc या बीटीसी या डीएलएड जो भी केस हो रहे हैं वो सारे के सारे केस जो हैं अपने आप ही खारिज हो जाएंगे। ठीक है, अब यही चीज होता है कि कल देखना यह होगा कि किसकी जीत होती है, डीएलएड bstc की जीत होती है या फिर कल बीएड वालों की जीत होती है। जो भी अपडेट होगी कल के इस सुनवाई की, वो सारी अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से बिल्कुल सही तरीके से जो है कल आपको सूचना दे दी जाएगी। ठीक है, तो सभी लोग अपने अपने जो भी हैं, डीएलएड वाले अपना प्रार्थना कर सकते हैं, बीएड वाले अपनी प्रार्थना कर सकते हैं। कल इंपॉर्टेंट सुनवाई यहां पर होने वाली। जो भी अपडेट मुझे मिलेगी आज शाम तक कि क्या चल रहा है, कैसे केस की क्या क्या चीजें हो रही है, वो मैं आपको वीडियो बना दूंगा। साथ ही साथ जो भी यहाँ पर कल जो सुनवाई होगी, सुनवाई में कल क्या होगा उसके बारे में भी आपको इस चैनल पर अपडेट कर दिया जाएगा। वहीं पर हम बात करते हैं एक बड़ी अपडेट के बारे में यहां निकल कर आया है कि एडेड कॉलेजों में भी होगी कंप्यूटर शिक्षकों की नियुक्ति। प्रयागराज प्रदेश के 4500 से अधिक सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में भी कंप्यूटर शिक्षकों की नियुक्ति होगी। प्रदेश सरकार ने कंप्यूटर शिक्षकों के पद सृजन के लिए माध्यमिक शिक्षा विभाग से प्रस्ताव मांगा है। अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक डॉक्टर महेंद्र देव ने यूपी बोर्ड के सचिव को 21 अप्रैल को पत्र लिखकर जानकारी जो है मांगी है। जिन स्कूलों में कंप्यूटर विषय शिक्षा की मान्यता और पढ़ाई हो रही है उनकी सूची शासन को भेजी गई है। पहले कभी इन स्कूलों में नियमित कंप्यूटर शिक्षकों की भर्ती नहीं हुई है। मैं आपको बता दूं कि अब की बार ऐसा है कि कंप्यूटर शिक्षकों की भी भर्ती होगी। तो जो आपका नया tgt pgt का विज्ञापन आने वाला है जो कि बहुत जल्द आ जाएगा, जैसे ही यहां पर सेवा चयन बोर्ड में जैसे ही यहां पर 10 सदस्य यहां पर नियुक्त हो जाएंगे, या क्योंकि इस टाइम वहां पर सदस्य है नहीं, उसके बाद ही विज्ञापन आएगा। और इस बार विज्ञापन एक बड़ा बदलाव यही देखने को मिलेगा कि कंप्यूटर शिक्षकों की भी नियुक्ति होगी और इन लोगों की भी भर्ती आएगी। यहां पर बताया गया है कि राजकीय स्कूलों में भी कमी है। प्रदेश के 2200 से अधिक राजकीय विद्यालयों में भी कंप्यूटर शिक्षकों की कमी है। पहली बार एलटी ग्रेड भर्ती 2018 में कंप्यूटर शिक्षकों की नियुक्ति के लिए पद विज्ञापित किए गए थे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इस भर्ती का परिणाम 23 अक्टूबर 2019 को जारी किया था, लेकिन कुल 36 सफल हो सके थे, बाकी पद खाली रह गए। तो ये एक बड़ी अपडेट है और अब की बार जो भी छात्र कंप्यूटर वाले हैं उन सभी को काफी ज्यादा इसमें मदद मिलेगी और उन लोगों की भी भर्ती आने वाली है और बड़ी भर्ती आने वाली है। ठीक है, तो ये रही आज की अपडेट। बाकी कल supreme court में क्या होता है उन सभी चीजों पर सूचना आपको हम बताएंगे, सबसे सही, सबसे तेज और सबसे सटीक सूचना इस चैनल पर। इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली अपडेट में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।